नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपनी YouTube channel Winners Education Point पर। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सर्वप्रथम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक एवं शेयर कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी को ज्ञात है कि पीएससी मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा आपका रिवाइज कैलेंडर जारी कर दिया गया है, जिसमें पीएससी की प्रारंभिक परीक्षा 2021 का आयोजन जो है वह चौबीस अप्रैल को होना है। तो उसी को ध्यान में रखकर हमने आपके लिए वीडियो बनाया है, ताकि आप यदि रिजल्ट एवं ओबीसी आरक्षण के साथ ही इनमें ना उलझ कर अपनी तैयारी में लगे रहें। और यदि आप हमारे नोट्स परचेस कर सकते हैं तो आप हमारे नोट्स के माध्यम से अपनी 100 परसेंट सफलता को प्राप्त करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Instamojo की लिंक से आप हमारी मुख्य परीक्षा एवं प्रारंभिक परीक्षा के नोट्स परचेस कर सकते हैं, जो कि हस्तलिखित एवं टॉपर्स के द्वारा बनाए गए हैं। आज का जो वीडियो है वह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें हमने राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति कार्यक्रम, प्राकृतिक आपदा, वैज्ञानिक संस्थान उपलब्धि, उपग्रह एवं अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की महत्वपूर्ण टॉपिकों पर चर्चा करेंगे, जो कि जो कि unit -7 का विषय है। तो हम आपसे कहना चाहेंगे कि आप अपनी तैयारी में जुट जाएं ताकि आप समय रहते अपनी मन चाही सफलता को प्राप्त कर सकें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो, जो कि आपके लिए बहुत ही आईएमपी है। स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा पहला प्रश्न है वह है कि विश्व, इसमें जो आज हम प्रारंभ करते हैं, कोविड नाइन्टीन वायरस की ऊष्मायन अवधि होती है, तो इसका राइट आंसर है एक से चौदह दिन। कोविड नाइन्टीन वायरस जो है, जो कि अभी वर्तमान परिप्रेक्ष्य में देखने में आ रहा था, इसकी ऊष्मायन जो अवधि होती है एक से चौदह दिन तक होती है। यह जो प्रश्न है आप नोट भी कर सकते हैं, आपके लिए बहुत ही आईएमपी है। और डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन को वैश्विक महामारी कब घोषित किया था, यह प्रश्न पूछा जा सकता है। जैसा कि आपने पीएससी 2020 में भी देखा है कि पूछा गया था, कोविड नाइन्टीन से संबंधित प्रश्न सभी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डब्ल्यू एच ओ ने, जो कि विश्व स्वास्थ्य संगठन है, ने कोविड नाइन्टीन को वैश्विक महामारी 11 मार्च 2020 को घोषित कर दिया था। अब प्रश्न उठता है कि डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब की गई थी, तो इसका राइट आंसर दोस्तों 7 अप्रैल 1948 को डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना। इसका कार्यालय यदि पूछा जाए तो जेनेवा में इसका कार्यालय है विश्व स्वास्थ्य संगठन का। तो डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को की गई थी और डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन को वैश्विक महामारी 11 मार्च 2020 को घोषित किया था। और कोविड नाइन्टीन वायरस की ऊष्मायन अवधि जो होती है एक से चौदह दिन की होती है। अब एक जो नया वायरस, नया वेरिएंट आया है डेल्टा प्लस के बाद, अब है ओमिक्रॉन वायरस का नया, जिसमें कर्नाटक में दो व्यक्ति पॉजिटिव भी पाए गए हैं। तो आप अपनी सावधानी भी रखें और इससे संबंधित प्रश्न यदि कोई पूछा जाता है तो हम आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे। इसके बाद जो है कोरोना से मानव शरीर का प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है, तो इसका राइट आंसर है दोस्तों फेफड़ा। कोरोना से मानव शरीर का प्रभावित होने वाला अंग फेफड़ा है। पहले का जो कोरोना वायरस था उसमें जो सिम्टम्स बताए थे सर्दी, खांसी, कमजोरी आदि, इसमें भी भूख कम लगना, कमजोरी और डायरेक्ट फेफड़ों पर अटैक होने की बात सामने आ रही है। एकीकृत रेफरल ट्रांसपोर्ट संजीवनी 108 का संचालन किसके द्वारा होता है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों चिकित्सा हेल्थ केयर लिमिटेड संस्थान के द्वारा एकीकृत रेफरल ट्रांसपोर्ट संजीवनी 108 का संचालन चिकित्सा हेल्थ केयर लिमिटेड संस्थान के द्वारा होता है। दीनदयाल समर्थ योजना कब से प्रारंभ की गई एवं इसका उद्देश्य क्या है? तो ये प्रमुख योजनाएं जो है इनके बारे में घुमाकर ही प्रश्न पूछे जाते हैं, तो हम इस हिसाब से आपको पढ़ाएंगे कि आपके यहीं पर आपको यह प्रश्न याद हो जाएगा और किसी भी परीक्षा में पूछा जाएगा तो आप पे हंड्रेड परसेंट यह बन जाएगा। दीनदयाल समर्थ योजना 25 सितंबर 2004 से प्रारंभ की गई है। इसका उद्देश्य है निःशक्त जनों को सामाजिक सम्मान दिलाना एवं रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना। तो जो दीनदयाल समर्थ योजना है यह 25 सितंबर 2004 से प्रारंभ की गई है और इसका उद्देश्य है निःशक्त जनों को सामाजिक सम्मान दिलाना व रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना। आयुष्मान भारत योजना का अन्य नाम कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। आयुष्मान भारत योजना का अन्य नाम प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है। कितने रुपए तक का हेल्थ कवरेज दिया जाएगा? तो पाँच लाख पाँच लाख रुपए तक का हेल्थ कवरेज इसमें आयुष्मान भारत योजना में दिया जाएगा। इसके बाद में जो महत्वपूर्ण प्रश्न उठते हैं वह आपदा से संबंधित प्रश्न उठते हैं। तो इसमें आपदा में प्रथम स्थान सर्वाधिक आपदा कहाँ पर आती है? तो प्राकृतिक आपदाओं की दृष्टि से देखा जाए तो प्रथम स्थान चीन का है, क्योंकि सर्वाधिक मात्रा में जो आपदाएं हैं प्राकृतिक आपदाएं चीन में आती हैं। और द्वितीय स्थान भारत का है। प्राप्त प्राकृतिक आपदाओं के मामले में भारत का स्थान दूसरा है। आपदा प्रबंधन एक्ट कब आया? यह प्रश्न पीएससी 2020 में ही पूछा गया था। तो आपदा प्रबंधन एक्ट जो है वह 2005 में आया था। कई बच्चों ने भ्रम में 2006 भी लगाया था तो उनका गलत हो गया था। तो आपदा प्रबंधन एक्ट 2005 में आया था। आपदा किसे कहते हैं, यह महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसे विध्वंस, अनिष्ट, विपत्ति या गंभीर घटना कहते हैं। आपदा जो है, आपदा के द्वारा विध्वंस, अनिष्ट, विपत्ति या गंभीर घटना को आपदा कहते हैं। और जो आपदा प्रबंधन एक्ट है वह 2005 में आया है। प्राकृतिक आपदाओं के मामले में भारत का स्थान द्वितीय नंबर पर रहा है और प्रथम स्थान पर चीन का रहा है। हम आपके यहाँ पर बता दें, आप हमें फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम आदि के माध्यम से ज्वाइन कर सकते हैं। एवं डिस्क्रिप्शन बॉक्स जाकर Instamojo के लिंक से आप हमारे मुख्य परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा के नोट्स परचेस कर सकते हैं। और हमारा जो कॉन्टैक्ट नंबर है सत्तर सड़सठ बानवे चौंतीस दस, इस पर जाकर भी आप हमारे नोट्स परचेस कर सकते हैं। सबसे अधिक कौन सा राज्य बाढ़ प्रभावित है? तो इसका राइट आंसर यूपी, तैंतीस प्रतिशत भाग भूभाग जो कि बाढ़ से प्रभावित है, बिहार सत्ताईस प्रतिशत एवं पंजाब पंद्रह प्रतिशत। और अभी दक्षिण भारत में भी बहुत से क्षेत्रों में बाढ़ का सामना करना पड़ रहा है। आंध्र प्रदेश, केरल, कर्नाटक आदि में, जहां पर आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो रहा है केवल बाढ़ के कारण। तो प्रमुख रूप से यदि देखा जाए तो सबसे अधिक कौन सा राज्य बाढ़ प्रभावित है? तो यहाँ पर तीन राज्य अंकित किए गए हैं, यूपी, बिहार, पंजाब। यूपी में तैंतीस प्रतिशत, बिहार में सत्ताईस प्रतिशत, पंजाब में पंद्रह प्रतिशत। अब प्रश्न उठता है भारत में राष्ट्रीय बाढ़ नियंत्रण कार्यक्रम का आरंभ कब से हुआ है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों उन्नीस सौ चौवन से। भारत में राष्ट्रीय बाढ़ नियंत्रण कार्यक्रम का आरंभ उन्नीस सौ चौवन से हुआ है। राष्ट्रीय बाढ़ आयोग का गठन कब किया गया था? तो इसका राइट आंसर दोस्तों उन्नीस सौ छिहत्तर में। राष्ट्रीय बाढ़ आयोग का जो गठन है वह उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था। इसके बाद जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा प्रमुख कुछ तूफान आदि, हुदहुद चक्रवात आदि जो प्रमुख रूप से भारत में आए हैं, कब आए हैं तो यह भी आपको जानकारी मिलेगी। हुदहुद चक्रवात भारत में 2014 में आया है। फनी चक्रवात का भी आपने नाम सुना होगा 2019 में। तितली चक्रवात जो है वह 2018 में आया है। ओखी चक्रवात जो है वह 2017 में आया है। बरदा नाड़ा जो है वह 2015 या 16 16 में आया है। एवं केदारनाथ त्रासदी कब हुई थी? 2013 में आपने केदारनाथ त्रासदी के बारे में सुना होगा, जिसमें कई लोग बह गए थे, कई लोग खत्म हो गए थे, आज तक भी नहीं मिले हैं। 2013 में केदारनाथ त्रासदी हुई थी उस समय। और केदारनाथ त्रासदी का प्रमुख कारण क्या था? तो बादल फटना। बादल फटना जो है वह केदारनाथ त्रासदी का एक प्रमुख कारण रहा है। भारत में सुनामी कब आई थी? तो भारत में सुनामी जो है वह 2004 में आई थी। भारत में सुनामी जो है वह 2004 में आई थी। और साथ ही साथ विश्व में सर्वाधिक कुष्ठ रोगी कहाँ पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर है भारत में सर्वाधिक मात्रा में कुष्ठ रोगी पाए जाते हैं। 2017 की स्वास्थ्य नीति में टीबी उन्मूलन का लक्ष्य 2025 रखा गया है। 2017 की जो स्वास्थ्य नीति थी उसमें टीबी उन्मूलन का जो लक्ष्य है वह 2025 तक रखा गया है कि भारत टीबी से पूरी तरह से मुक्त हो जाए। इसके बाद में जो है मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना कब आई है? तो मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना 2013 में आई है। दीनदयाल चलित अस्पताल योजना कब आई? तो दीनदयाल चलित अस्पताल योजना जो है वह 2001 में आई है, दीनदयाल स्वचलित योजना। इसके बाद जो है मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री जी के द्वारा भी कई योजनाएं बनाई गई हैं स्वास्थ्य के क्षेत्र में, वह भी आपको हमारी इस पीडीएफ में देखने को मिलेगी। एवं पीएम सुरक्षित मातृत्व अभियान प्रारंभ हुआ 2016 में। इसका राइट आंसर 2016। पीएम सुरक्षित मातृत्व अभियान जो है वह 2016 में प्रारंभ हुआ। सरदार वल्लभ भाई पटेल निःशुल्क औषधि वितरण योजना कब प्रारंभ हुई? तो 2012 में सरदार वल्लभ भाई पटेल निःशुल्क औषधि वितरण योजना 2012 में प्रारंभ हुई है। इसके बाद का जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वह है कि राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम का प्रारंभ कब से किया गया है? तो 2 दिसंबर 2013 से राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम का प्रारंभ किया गया, जिसका उद्देश्य शून्य से लेकर जन्म से लेकर 18 वर्ष तक के बच्चों एवं छात्र छात्राओं का स्वास्थ्य परीक्षण करना राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के अंतर्गत आता है, जो कि 2 दिसंबर 2013 से प्रारंभ की गई है। इसके बाद में जो है बाल शक्ति योजना की शुरुआत कब की गई है? तो 15 अप्रैल 2016 को बाल शक्ति योजना की शुरुआत की गई है, जिसका उद्देश्य बच्चों में कुपोषण की दर को कम करना, ताकि बच्चे सुपोषण की ओर बढ़े, ना कि कुपोषण, पोषण की ओर बढ़े, ना कि कुपोषण की ओर। कायाकल्प योजना से आप क्या समझते हैं? तो कायाकल्प योजना जो है इसका प्रारंभ पंद्रह मई दो हज़ार पंद्रह, पंद्रह मई दो हज़ार पंद्रह को किया गया था। मंत्रालय इसका स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय, उद्देश्य जन स्वास्थ्य सुविधाओं में उपभोक्ताओं का विश्वास बढ़ाना। तो कायाकल्प योजना का प्रारंभ पंद्रह मई दो हज़ार पंद्रह को किया गया है। मंत्रालय स्वास्थ्य मंत्रालय, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय कायाकल्प योजना का प्रमुख मंत्रालय है। उद्देश्य जन स्वास्थ्य सुविधाओं में उपभोक्ताओं का विश्वास बढ़ाना इस योजना का प्रमुख रूप से उद्देश्य है। ऐसी महत्वपूर्ण कंटेंट के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और आज ही आप हमारे नोट्स परचेस करके अपनी तैयारी में जुड़ सकते हैं और घर बैठे मनचाही सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। हम आशा करते हैं आगे आप हमारे साथ ही जुड़े रहेंगे और लंबे समय तक हमारे साथ बनी रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आपका।